हेलो दोस्तों, बंधन बैंक का share price down है क्वार्टर टू के रिजल्ट्स के बाद। वीडियो में उसके बारे में हम बात करेंगे, क्या डिटेल्स इन्वेस्टर्स को जाननी चाहिए और इस पर मेरा क्या व्यू है उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं थर्टी फर्स्ट अक्टूबर को रिजल्ट्स के बाद जिस दिन ट्रेडिंग शुरू होती है, share price two thirty nine rupees के आसपास है और एक दिन में लगभग share price Bandhan bank का 10% के आसपास शेयर गिरा हुआ है। ये एक बहुत बड़ी गिरावट कही जा सकती है जब हम बैंक के स्टॉक के बारे में बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले आपको मैं बैंक का रिजल्ट्स के इंपॉर्टेंट नंबर बताता हूं। ये सितंबर 30 का जो क्वार्टर टू, टू जो है उसका रिजल्ट्स आया है, ये है quarter two F Y twenty three result. यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल इनकम जो हुई है 2670 करोड़ के आसपास हुई है। अगर आप क्वार्टर वन देखेंगे तो ज़्यादा इनकम इनफैक्ट हुई थी, 2844 करोड़ की इनकम हुई थी। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर इनकम जो है वो घटी है। अब प्रॉफिट्स की अगर हम बात करें तो कंपनी ने या बैंक ने प्रॉफिट किया है 209 करोड़ का प्रॉफिट किया है, लेकिन क्वार्टर वन में और ज़्यादा प्रॉफिट किया था 886 करोड़ का। तो एक क्वार्टर में जो है जहां हम टर्न अराउंड की उम्मीद कर रहे थे और वहां पर हमको देखने को मिल रहा है प्रॉफिट और इनकम दोनों ही कम होती हुई नजर आ रही है। अगर हम पिछले साल के साथ कंपेयर करें तो पिछला साल जो इनकम थी उससे थोड़ा ज़्यादा इन्होंने इनकम की है, लेकिन पिछले साल में उन्होंने लॉस किया था क्योंकि कोविड है, फिर, अ, जो माइक्रो फाइनेंस जो बिजनेस है, ये जो ई बी सेक्शन है, वहाँ पर स्ट्रेस था, मोरेटोरियम था, तो पिछली बार एक बड़ा लॉस था। तो लॉस से प्रॉफिट में आई, लेकिन जो टर्न अराउंड सोचा जा रहा था वो नहीं हुआ। ये और कुछ आंकड़े हैं आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर नेट इंटरेस्ट मार्जिन के बारे में बात करूंगा, 8% का मार्जिन था क्वार्टर वन में, जो कि घटकर 7% हो गया है। ये एक इमीडिएट मैं कहूंगा एकदम नेगेटिव हो गया है। फिर आप देखेंगे रिटर्न ऑन जो एवरेज एसेट्स हैं 2.5%, क्वार्टर वन अच्छा रहा था, ठीक ठाक रहा था, वो घट के वो 0.6% हो गया। ग्रॉस एनपीए कम हुए हैं, लेकिन जितना कम होना चाहिए था उतना नहीं हुए। देखिए क्वार्टर वन में 7.25% था, अभी 7.19% है, कम हुए हैं नो डाउट, लेकिन हम जब कंपेयर कर रहे हैं तो बंधन बैंक को दूसरे भी बैंक्स के साथ कंपेयर करेंगे जो और थोड़ी मजबूत बैंक्स है, तो हमने देखा है कि बाकी सब बैंक्स के एग्रेसिवली एनपीए कम हो रहे हैं। यहाँ इनका net NPA year on year कम हुआ है 3% से 1.86%, लेकिन क्वार्टर ऑन क्वार्टर कम यहाँ पर हुआ है। तो जो रिजल्ट्स है वहां पर एक स्ट्रेस दिख रहा है कि क्वार्टर वन थोड़ा ठीक ठाक था, क्वार्टर टू में उम्मीद थी कि और चीजें थोड़ा ठीक ठाक होंगी, लेकिन उल्टा बिगड़ गई है। तो देखिए क्वार्टर टू के जो रिजल्ट्स आए हैं बंधन बैंक के, एक्सपेक्टेशन से थोड़े खराब आए हैं और वो जो है share price में रिफ्लेक्ट होता हुआ नजर में आ रहा है, जहां share price 10% गिरा हुआ है।
अब इसमें हुआ क्या है, स्लिपेजेस बढ़े हैं, मतलब जो भी बोरोवर्स हैं लोन दे, दे पाने में उनको तकलीफ हो रही है और उसके कारण से जो बैंक के जो भी लोन उन्होंने दिए हुई है वो स्लिप कर जा रही है। वो जो थर्टी डेज ब्रैकेट फिर एनपीए लेवल पर वो स्लिप कर जा रहे हैं और किसी भी बैंक के लिए स्लिप कर जाए लोन तो ये एक नेगेटिव होता है। होती है, कोई बात नहीं, एनपीएस हर बैंक का होता है, लेकिन ज़्यादा एनपीए हो जाए तो थोड़ा नेगेटिव होता है। थोड़ा सा अगर पॉजिटिव देखेंगे तो चूंकि बहुत हद तक पहले माइक्रो फाइनेंस और इमर्जिंग में उनका बिजनेस का ग्रोथ था, लेकिन अभी हाउसिंग लोन में उन्होंने 32% ग्रोथ किया है और ये भविष्य में अपॉर्चुनिटी हो सकती है, इसको बिल्कुल देखना होगा। अभी फिलहाल रिस्क में है बिजनेस, तो इसीलिए जो है थोड़ा watch and wait and watch जैसा सिचुएशन रहे तो ज़्यादा अच्छा है। जैसे मैंने बताया नेट इंटरेस्ट मार्जिन कम हुए हैं, फिर असम में फ्लड्स आई थी उसका अभी भी इम्पैक्ट है, और जो डाइवर्सिफिकेशन है अभी भी और ज़्यादा डाइवर्सिफिकेशन शायद स्ट्रीट्स उम्मीद कर रही है। तो मैनेजमेंट ने क्या कहा है, मैनेजमेंट ने कहा है कि जो एनपीएस जो है वो धीरे-धीरे करके डिक्लाइन होते रहेंगे। जो एनपीएस है हमने देखा ना बहुत ज़्यादा एनपीए गिरे नहीं है, मतलब जो net and not performing non performing assets है, सॉरी नॉन परफॉर्मिंग एसेट जितना कम हो उतना अच्छा है। तो देखिए बहुत सारी लोन को उन्होंने रिस्ट्रक्चर किया है, बहुत सारी लोन में अभी भी डिले डिसबर्समेंट हो रहे हैं और असम में फ्लड हुए हैं जिसके कारण से एनपीए में भी कंफर्ट नहीं आ रहा है। और अभी मैनेजमेंट का फोकस डाइवर्सिफिकेशन में है, जैसे होम लोन है और बाकी सब प्रोडक्ट्स जो है। अब बंधन बैंक पर मैं अपना पर्सनल व्यू आपको मैं बताऊंगा। तो देखिए बंधन बैंक पर मैं पर्सनली एक्सपेक्ट कर रहा था कि कुछ टर्न अराउंड सिचुएशन हो सकती है, क्योंकि जब स्टॉक की बिजनेस खराब हो रहा हो और अचानक से कुछ टर्न अराउंड के संकेत मिलते हैं तो बहुत अच्छा रिटर्न मिल सकता है। जैसे 2018-19 में स्टेट बैंक और आईसीआईसीआई बैंक में हमने देखा था और उसको मैंने खुद एक्सपीरियंस भी किया है, तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। अब जब रिजल्ट से पहले और थोड़े, अ, समय पहले बंधन बैंक मेरे पोर्टफोलियो में हुआ करता था, तो इनफैक्ट अभी भी है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, वो point zero point two percent का पूरा पोर्टफोलियो था। फिर मैंने, अ, इसको थोड़ा घटाया और 0.1% कर दिया था, क्योंकि अक्टूबर 8-9 उस समय में बंधन बैंक ने अपने क्वार्टर टू के जो नंबर्स हैं, रिजल्ट्स नहीं, नंबर पेश किए थे, जिससे थोड़ा बहुत हिंट मिल गया था कि रिजल्ट्स जो है बहुत सही नहीं आ सकते हैं, तो वो थोड़ा स्ट्रेस दिख ही रहा था। तो मैंने लॉस बुक किया था, माइनर थोड़ा सा लॉस बुक किया हुआ था। लेकिन अभी भी मैं बंधन को, ऐसा नहीं है कि मैं उसको एकदम भूल जाऊंगा, ये अभी भी मेरे वॉच लिस्ट में रहेगा और मैं इसको बिल्कुल as a turn around stock मानूंगा। अभी तो नहीं है, अभी क्या मैं इसको खरीदूंगा, इसका उत्तर है नो।
क्या मैं अपने, क्योंकि देखिए पोर्टफोलियो में पॉइंट वन परसेंट है, मतलब अभी बंधन थोड़ा नीचे भी है तो बहुत मुझे फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जो नए डेटा है उसका वेट करूँगा। नए डेटा अगर कुछ तीन महीने में आते हैं, फिर क्वार्टर थ्री के जब रिजल्ट आएँगे, अगेन वो अब जनवरी फरवरी की बात हो गई है, तो एटलीस्ट तीन चार महीने देखने होंगे। लेकिन फायदा क्या हो गया है, शेयर प्राइस जब गिरा है तो बंधन के जो वैल्यूएशंस हैं वो बहुत कंपेलिंग हो गए हैं। बट वही होता है ना कि अगर कुछ नीचे जा रहा है, फंडामेंटली कमजोर हो रहा है और क्वार्टर वन से क्वार्टर टू चीजें और खराब हुई है, तो अभी थोड़ा सा रिस्क यहाँ पर ज्यादा है, वो मुझे बिल्कुल अभी पता है। वैल्यूएशंस लेकिन कंपेलिंग है, इसलिए मेरे वॉच लिस्ट में ये स्टॉक रहेगा। बाकी क्रेडिट और डिपॉजिट जो है बहुत स्ट्रांग रहा है, गाइडेंस भी उनका स्ट्रांग रहा है कि उनका क्रेडिट और डिपॉजिट में रहेंगे। बाकी एनपीएस रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, फिर डाइवर्सिफिकेशन रिलेटेड चैलेंजेस हैं, तो उन सबको भी देखना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो ओवरऑल रिजल्ट्स अच्छे नहीं आए हैं, फिलहाल वॉच लिस्ट में रहेगा, मैं इसको दूर से देखता रहूंगा, यही मेरा व्यू है। लेकिन वो जो होती है ना, वो जो चाकू जब नीचे गिर रहा होता है, इन्वेस्टर्स भी सोचते हैं और नीचे गिरेगा गिरेगा, गिर रहा है, अब हम उसको खरीदना शुरू कर देते हैं, लेकिन वो बहुत रिस्की भी हो जाता है। हमने यस बैंक के केस में देखा था। अभी यस बैंक जैसी तो दूर दूर तक सिचुएशन नहीं है, मुझे उम्मीद है बंधन अच्छा से बाउंस बैक करेगा, मैनेजमेंट उनका मजबूत है, लेकिन इस मोमेंट पर मुझे थोड़ा रिस्की लगता है बंधन बैंक का स्टॉक। बाकी भी दोस्तों नए डेटाज आते रहेंगे, हम आपको बताते रहेंगे। आपका क्या व्यू है, क्या आप इस रिस्की स्टॉक में अभी क्या नया एक इन्वेस्टमेंट हाई रिस्क में करना चाहेंगे या मेरी तरह वेट एंड वॉच करेंगे या फिर सेल कर देंगे, जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। धन्यवाद, मुझे उम्मीद है आपको वैल्यू मिली होगी। सम thank you दोस्तों।